है यहलो एबरिवन मैं पुझा चोधरी खुशी मेकवर्स से वेलकम तो माई चैनल तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ हाइलाइटिंग और इससे पहले भी मैंने आप लोग के साथ में काफी बार हाइलाइटिंग शेयर की है बट आज जो मैं आपके साथ में यह है त्यूब से जो हम लोग हायलाइटिंग करते हैं वह हम किस तरीके से करते है मतलग कलर शेड हम चुनते हैं पहले ट्यूब से और उसके बाद करते हैं तो यह जो कलरड्चाड है यह है इस्ट्रिक्स का और इसमें आपको कई तरीके के color shade मिल जाएंगे, इसमें आपको fashion color भी मिल जाएंगे, इसमें आपको हर तरीके color मिल जाएंगे और इसमें आपको highlighting color भी मिल जाएंगे, तो आप लोग देख सकते हैं, ये बीच में जो है, ये highlighting color है, और मेरी जो client ने pick किया है, seven point three किया है color का जो color उछ OFF क्या है अश चुप का इस इससे को बहुँ बहुत अच्छे से आता है यह तो आ सब्सक्राट से कम में हाइलाइटिग हो रखन सpektी है बट जो 40 volume होता है वो बालो को light की side ले जाने के लिए use होता है means अगर हम लोग black बालो पे 40 volume के साथ में इस tube का काम करेंगे तो हमारा अगर black बाल है तो वो 7.3 का जो color है golden color का उस color पर आ जाएगा तो यह मेरी client के बाल है और आप लोग देख सकते हैं इनके बालो में मैंने 20 से section निकाला इनको 10 layers चाहिए और यह 10 layer हम लोग को इस तरीके से इनके बालो में देनी है कि वो देखने में काफी जादा लगे और जो है वो पूरे बालो के ऊपर दिखाई दे कोई भी जो layer है वो न इक तरीके से global highlighting लगे बट यह layers जो है वो टैनी करा रही है global highlighting में कभी आप color कराएंगे तो कम से कम 40 या 30 layers 40 या 30 layers आप सोचके चलिए कि इतनी layers लग जाती है global highlighting में और इनके बालो में rebonding हुई है इसलिए यह tube बला काम करा रही है otherwise अगर आप लोगों को यह color चाहिए तो यह color आप लोगों को डबलापर और ब्लॉंडर मिक्स करके भी आ सकता है बट उसके लिए हमें virgin hair चाहिए होते हैं तो इनका जो बाल है इन्होंने इसमें smoothing करा रखी है तो डारेक्ट आपका color आ जाएगा आपको ऐसी कोई problem नहीं आएगी कि आपको उसके साथ में कुछ और mix करना पड़े या फिर ब्लॉंडर वाला काम दुबारा से करना पड़े इससे ही आपका color आ जाएगा तो आज मैं आप लोगों को बहुत ही simple बहुत ही easy तरीके से highlighting करना बता रही हूं तो आप लोग इस time पर देख सकते हैं मैंने इनकी तीन लेयर आगे डाल दी हूं और चाल लेयर अब मैं पीछे डाल रही हूं और यह लेयर मैंने बीच की जो crown area होती है वहां से निकाली है मैं आप लोग को बता दूँ यह हम लोगों को decide करना होता है जब पा बालों में एक तरीके से global highlighting जैसी ही लगें क्योंकि उन्हों ऊपर डलवाई है यह इस तरीके से मैं इनके कर रही हूं देखिए आप लोग देख सकते हैं काफी थिक लेयर में निकाल रही हूं और मैंने तीन लेयर अब पीछे दे दी हैं तो आप लोग देख सकते हैं मैंने इनके बालों में 10 layers में 10 layer इस टैम पे कर दी थीं बट इनको 10 layer से भी ज्यादा चाहिए था एक layer इनको भी जो मुझे लगा कि मुझे देनी चाहिए क्योंकि इनके बालों करना यह सारा बाल जो आ रहा था यह सिर्फ उपर उपर आ रहा था मुझे इनके नीचे रूड में भी बाल की लेंथ में भी मन्था देने का तो ये मैंने अपनी साइट से दी थी जो मुझे लगा कि मुझे इनके बालों में देनी चाहिए तो आप लोग देख सकते हैं 10 लेयर हमने इनकी उपर उपर दे दी काफी अच्छे तरीके से इनके बालों में हो गई और देखे आपका पालर अगर आप चला रहे हैं तो आपको कुछ एडवाइज अपने क्लाइंट को खुद भी देनी चाहिए क्योंकि क्या होता है हमारा पालर चलाने का तरीका ही इस तरीके का होना चाहिए कि क्लाइंट अगर आपको कुछ बता रहा है तो देखे उसको इतनी नोलिज नहीं है जितनी हम लोग पालर चलाते हैं तो हमें है तो उसने तो आगे हमसे सिर्फ बोल दिया कि मुझे इस तरी बता दी आगे हमारा मन है कि हमें इस तरीके से उनके बालों में डालनी चाहिए लेड्स ताकि आपके हम काम इस तरीकर से करें के वह किसी को अगर दिखाएं तो देखने वाला भी बोलें कि बिलकुल कितने अच्छे से काम हुआ तो अब आप लोग दे सकते हैं मैंने बिल्कुल नीचे रूट जो रूट का नीचे का बाल होता है उस बाल में इनके बहुत मोटी सी लेयर्स डाली वो इसलिए डाली क्योंकि यह जो बाल होता है यह इनकी क्योंकि लेंथ में नहीं आ रही थी उपर जितनी भी मैंने लेयर्स डाली वो इनकी लेंथ में नहीं आ र यह हो गई हैं और 10 लेयर तो हमने इनके 11 लेयर तुछ सिज्व इस तीम पे ख Jordi यह जाता है एक तो लेयर तरहीं हो जाती है अगर आफक़ी आब भी अपने पहलने किसी का काम कर रहे हैं तो कम हैं कर सकते हैं लहाइ?? हम अपनी साइट से कट देते हैं इस तरीके से अब मैंने ये दोनों की mixing करके ट्यूब और डॉबलेपर की mixing करके इनके बालों में application कर दी आप देख सकते हैं मैं थोड़े देर बाद चेक किया तो color almost आ गया था बट क्या होता है थोड़ा सा और अगर ये color आएगा तो जादा बेटर लगेगा तो आप लोग देख सकते हैं देखिए कम से कम मैंने 10 मिनट बाद इनके बालों की ये layers खुलवाई थी 10 मिनट के बाद इनके बालों चेंज हो गया और ये इसलिए हो गया क्योंकि इनके बालों में रिवर्णिंग होई थी तो रिवर्णिंग बाल होता है वह बहुत ही मतला एक तरीके से डेट बाल हो जाता है तो वह एकदम से color छोड़ देता है तो इस तरीके से देखिए इनके बालों में बहुत जल्दी से ट्यूब बाला काम complete हो गया दो layers almost इनकी हो चुकी है तीसरी layer जो मैंने खोली अभी silver foil खोला यह हलकी सी रह गई है इसकी वज़े से हम लोग ऊपर वाली layer भी थोड़े दिर के लिए छोड़ देंगे ताकि संप पे even color आए और उसके बाद आप देखिएगा बहुत अच्छी highlighting होई थी इनकी और देखिए नीचे की highlighting भी आप लोग देख इस तरीके से हमने hair wash करा दिया है और इस टाइम पर आप लोग को only 4 पानी से hair wash कराना है शैंपू नहीं करना है बिल्कुल भी तो देखिए इस तरीके से इनके बालों से पूरा material हम लोगों ने निकाल दिया है और उसके बाद देखिए आगे के बाल भी हम लोगों ने धुल इवन नहीं आता देखिए कहीं ना कहीं आप या तो बालों को पहचान में गलती करते हैं या कहीं ना कहीं आप application ठीक से नहीं करते या हो सकता है आप लोग mixing अच्छे से नहीं करते क्योंकि आपको बता दूँ ट्यूब और डबलैपर वाला जो काम है वो बराबर बराबर क रिशा होता है अगर जितना आप ट्यूब लेंगे उतना ही आपको डबलैपर लेना होता है mixing अगर आपके अच्छी नहीं है तो आपका कलर जो है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा application अगर आपके अच्छी नहीं है उससे भी आपके काम पर फरक पड़ता है तो यह सा बहुत लोग जुड़े हुएं ऐसे जो मेरे पास काफी message करते हैं कि हमारी highlighting बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती या होती भी है तो बहुत ज्यादा कहीं dark कहीं light हो जाती है वो किस तरीके से होती है तो मैंने अपने चैनल पर बहुत सारी वीडियो डाली हुई है highlighting की जिसमें मैंने ब्लोंडर और डबलापर के साथ में भी आप लोग को काम करके दिखाया है और आज मैंने आपके साथ में शेयर किया है त्यूब बाला काम और ट्यूब और डबलापर के साथ में मैंने आज आपको काम करके दिखाया तो ज्यादा तर वीडियो मेरे चैनल पर इसी ची कि आप लोग अपने बालों में फैशन कलर कैसे यूज़ कर सकते हैं तो देखें आप लोग देख सकते हैं स्टेटनिंग हम लोगों की कितना प्यारा कलर आया है कहीं कम कहीं ज्यादा बिल्कुल नहीं है तो अगर यह वीडियो आप लोग अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइ बालों काकingo के दिखाएंगे क्योंकि बीच की मांग निकालती है में सेंट्र इनके बालों में एंके आलाइटिंग करते हैं जन्ये इंका बेल्बल् liquude में सो बiejदी relationships क्योंकि उनको इसी तरीके का चाहिए था दिखती हुई layers चाहिए थी उन्हें बिल्कुल भी चुपी हुई layers नहीं चाहिए थी और काफी अच्छा इनका healthy बाल था बिल्कुल भी damage नहीं हुआ जिस तरीके से इनके बालों में smoothing थी तो smoothing वाला जो बाल है वो highlighting से काफी damage हो जाता है बट बिल्कुल भी damage नहीं हुआ क्योंकि product हमने बहुत अच्छे यूज किये थे तो इसी तरीके से बहुत अच्छे अच्छे product यूज कीजिए बहुत अच्छे से काम कीजिए यह सब कुछ करने में काफी time लगता है काफी time consuming चीजे होती है तो आप लोग देख सकत चैनल को अच्छे से search करिएगा उसके बाद आप लोग को काफी help होगी अपना पालर वगार रहन करने में तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई